लोकतंत्र या प्रजातंत्र एक ऐसी शासन प्रणाली है, जिसके अंतरगत जनता अपनी स्वेच्छा से निर्वाचन में आये हुए किसी भी उम्मीद्वार को मत देकर अपना प्रतिनिधी चुन सकती है, तथा उसे विधायका का सदस्य बना सकती है. लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है लोक प्लस तंत्र. लोक का अर्थ है जनता तथा तंत्र का अर्थ है शासन. यद्यपी शब्द का प्रयोग राजनीतिक संदर्भ में किया जाता है, किन्तु लोकतंत्र का सिध्धान्त दूसरे समुहों और संगठनों के लिए भी है. लोकतंत्र में ऐसी व्यवस्था रहती है कि जनता अपनी मर्जी से विधाय का चुन सकती है. लोकतंत्र एक प्रकार का शासन व्यवस्था है, जिसमें सभी व्यक्ति को समान अधिकार होता है. एक अच्छा लोकतंत्र वह है, जिसमें राजनीतिक और सामाजिक न्याय के साथ साथ आर्थिक न्याय की व्यवस्था भी है देश में यह शासन प्रणाली लोगों को सामाजिक, राजनीतिक तथाधार्मिक स्वतंत्रता प्रदान करती है सामाजिक न्याय से आशय एक ऐसे न्याय पूर्ण समाज की स्थापना से है जिसमें सामाजिक आर्थिक विश्मताय नियुन्तम हो, समाज समावेशी हो और संसाधनों का वितर्ण सर्वमान्य स्वीकृती के आधार पर हो सामाजिक न्याय का उद्देश राज्य के सभी नागरिकों को सामाजिक समानता उपलब्ध कराना है एक विचार के रूप में सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस की बुनियाद सभी मनुश्यों को समान मानने के आगरह पर आधारित है इसके मुताबिक किसी के साथ सामाजिक, धार्मिक और सांस्कृतिक पूर्वर ग्रहों के आधार पर भेदभाव नहीं होना चाहिए हर किसी के पास इतने नियून्तम संसाधन होने चाहिए कि वे उत्तम जीवन की अपनी संकल्पना को धर्ती पर उतार पाए